नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये मैंने लिए हैं कुछ तांबे के और कुछ पीतल के बर्तन। ये मेरी पूजा के बर्तन हैं फ्रेंड्स। आ, कुछ ही दिनों में होली आने वाली है तो मैंने थोड़ी-थोड़ी घर की क्लीनिंग जो है वो स्टार्ट कर दी है। तो आज मैं इनकी क्लीनिंग करने वाली हूँ। तो इन्हें साफ़ करने का मेरे पास एक बहुत ही बढ़िया तरीका है फ्रेंड्स। तो सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर कर लिया जाए। इस तरीके में आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और ना ही आपको किसी केमिकल की आवश्यकता पड़ेगी इन्हें साफ़ करने के लिए, ना ही रगड़ना पड़ेगा, ना ही घिसना पड़ेगा, बल्कि कुछ ही मिनटों में बिल्कुल इजी तरीके से बिल्कुल चमाचम बिल्कुल नए जैसे हो जाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इनकी इनकी क्लीनिंग। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये मैंने ले ली है एक कढ़ाई। आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं फ्रेंड्स, बड़ा सा, जिसमें ये सारे बर्तन आ जाएं जिनकी भी हमें सफाई करनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे बर्तनों को जो है मैंने कढ़ाई में डाल लिया है। बर्तनों को कढ़ाई में डालने के बाद अब हमें इसमें डाल लेना है पानी। हमें इसमें इतना पानी डाल लेना है जिसमें कि ये सारे बर्तन डिप हो जाएं अच्छे से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पानी जो है वो डाल लिया है। अब हम इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे। तो इसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर ये मैंने ले लिया है एक इनो का पैकेट, इसे भी हम पानी में डाल देंगे फ्रेंड्स। ये तरीका आप एक बार ज़रूर फॉलो करके देखें, बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीका है। इस तरीके में आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, बल्कि इस काम को करके आप छोड़ दें और अपना और काम करती रहें। बर्तन जो है वो अपने आप साफ होते रहेंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच वॉशिंग पाउडर। वॉशिंग पाउडर डालने के बाद हम इसमें एक चम्मच नमक भी ऐड कर देंगे फ्रेंड्स, ये देखिए। और फिर हम इसमें डालेंगे एक नींबू, एक पूरे नींबू का रस हमें इसमें निचोड़ देना है फ्रेंड्स। और फिर हमें इसे कर, कर लेना है अच्छे से बॉइल्ड। तो बॉइल्ड जैसे जैसे ये पानी उबलता रहेगा, बर्तनों का जितना भी मैल है ना वो सारा अपने आप छूट जाएगा फ्रेंड्स। आप देखना ये तरीका एकदम जादुई तरह से काम करेगा और बर्तन बिल्कुल चकाचक हो जाएंगे। बर्तन चाहे कितने भी गंदे हों और कितने भी पुराने हों, आप इस तरीके को फॉलो करेंगे तो बर्तन बिल्कुल पूरी तरह से साफ हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पानी ने उबलना स्टार्ट कर दिया। और जो कुछ बर्तन बाहर दिख रहे हैं फ्रेंड्स, मैं इन्हें भी अच्छे से अलट पलट लूँगी ताकि बर्तन पूरी तरह से साफ हो जाए और इस पानी का असर पूरे बर्तनों पर जाए फ्रेंड्स। तो ये देखिए पानी जो है वो उबलना स्टार्ट हो गया है फ्रेंड्स। हमें दो से तीन मिनट कम से कम इस प्रोसेस को करना है ताकि बर्तनों के अंदर तक जमी हुई जितनी भी गंदगी है ना वो सब मेल्ट हो जाए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बर्तनों का आप कलर देख सकते हैं, बर्तनों का कलर जो है वो निखरना स्टार्ट हो चुका है। इनके ऊपर जितनी भी गंदगी जमा थी धीरे-धीरे हटने लगी है। और अब देखिए फ्रेंड्स, बर्तनों में जो है एकदम शाइन आ गई है।
आप देख सकते हैं। तो इस प्रोसेस में आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और बर्तन जो है पूरी तरह से चकाचक हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैं तो ऐसे कामों को त्योहारों से पहले ही कर लेती हूँ, क्योंकि उस टाइम पे फिर बहुत काम फैल जाता है, तो त्योहारों के वक्त तो इतना सारा काम हो नहीं पाता, तो मैं धीरे-धीरे पहले से ही कामों को करना स्टार्ट कर देती हूँ, ताकि हम त्योहारों से पहले ही सफाई का पूरा काम जो है वो ख़त्म कर लें और फिर त्योहारों को अच्छे से सेलिब्रेट सेलिब्रेट करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे गैस से उतार लिया है कढ़ाई को और अब मैं इससे बर्तन बाहर निकाल लूँगी। फ्रेंड्स, पानी बहुत गर्म है, तो आप ये काम देख के कीजिएगा, थोड़ा मुझे थोड़ा एक्सपीरियंस है तो मैं हाथों से ही कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे बर्तनों को जो है बाहर निकाल लिया है और अब आप देख सकते हैं बर्तनों की चमक जो है ना वो कितनी अच्छी चमक इनमें आ लिया है बर्तन मांजने वाला जूना।
तो फ्रेंड्स, अब मैंने यहाँ पर ले।
अब इससे मैं बर्तनों को एक बार अच्छे से साफ़ कर लूँगी ताकि इनमें जो डिटर्जेंट और नमक का असर है ना वो ख़त्म हो जाए। बाकी बर्तन जो हैं वो साफ़ तो पूरी तरह से हो ही चुके हैं, वो तो आप देख ही चुके हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने स्क्रबर लिया है और अच्छे से मैं इन्हें एक बार मांजने के बाद धो लूँगी। फ्रेंड्स, धोने के बाद आप बर्तनों की चमक देखिएगा, बिल्कुल नए जैसे लग रहे थे। तो फ्रेंड्स, तरीका काफ़ी इफ़ेक्टिव है, आप इसे एक बार ज़रूर आजमा कर देखें। अगर आप इस तरीके को एक बार आजमाएंगे तो फिर मेरा वादा है बार-बार बस इसी तरीके से आप इन बर्तनों को साफ़ करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बर्तन जो है पूरी तरह से साफ़ हो चुके हैं। फ्रेंड्स, तरीका अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताएं कि तरीका आपको कैसा लगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.